अब चेप्टर नेम इस फूड एंड हेल्थ है ना और फूड एंड हेल्थ में मैंने पहला वीडियो आपको बना दिया है यह जो है अपका सेकेंड वीडियो है उस वीडियो में अम लोगों ने बैलेंस डाइट तक पढ़ाता है अब उसके बाद जो आपका नेक्स टॉपिक है वो है डिजीज यानि की बीमारी है तो आइए पढ़ते हम लोग डिजीज के बारे में यहां पर देख सकते हैं आपके स्क्रीन पे जो है दिखाई दे रहा होगा डिजीज है ना आइए देखते हैं कि डिजीज is a state in which a function or a part of the body is no longer in a healthy condition है ना यहां पर कह रहा है कि जो है डिजीज जो है भेमारी वो बाड़ी की वो अवस्ता जिसमें आपका parts of body है ना आपकी part of body यह जो है लंबे समय तक healthy condition में नहीं रहते यानि कि कोई भी part of body आपका work करना बंद कर देता है ठीक है ना वो तो इस अवस्ता को हम लोग क्या कहते हैं तो डिजीज कहते हैं ठीक है ना और यहां पर कह रहा है कि diseases कैन अकर विकाज आप इंप्रॉपर डाइट डिजीजज बीमारी होता क्यों है किसी को इम्प्रॉपर डाइट जो है संतुलित अहार जो है नहीं ले रहा है वो ठीक है ना या फिर लैक आफ रेस्टार एक्सरसाइज या फिर सही से वह आराम नहीं कर रहा है और इसके अलावा भी जो है दूसरे भी कारड से हो सकती है इन जनरल डिजीज अरे ये रफ टू टाइपस कीजिज हूद यहां यहां champक मैं और दूसरे बीमारी कारड और अभी फिलाहाल जो है कोविट-19 जो कोविट-19 वाइरस की वज़ा से हो रहा है वह गया है आपका एक कम्यूनिकेबल डिजीज बहुत ही तेजी से यह जो है फैल रहा है तो इसे हम लोग क्या कहेंगे एक परसन से दूसरे परसन में जो आसानी से तेजी से फैल है उसे हम यहां पर देखिए कि नउन कम्यूनिकेबल डिजीज आड़ डोस दो नाट इस्प्रेइड फ्रॉम वन पर्शन टू अनधर यहां पर कह रहा है कि नॉन कम्यूनिकेबल डिजीज वो होता है जो एक परसन से दूसरे परसन में नहीं फैलता है तिक है न इसको याद रखिए पर्टिकुलर फूड कंपोनेट आर काल नूट्रेंट यहां पर कह रहा है कि नन कम्यूनिकेबल डिजीज होता क्यों है किन कारणों से होता है तो यह कह रहा है कि कुछ पर्टिकुलर फूड कंपोनेट जो आपके हो गया है जो नूट्रेंट्स हो गया है उसकी कमी के कारण यह बिमारी होता है ठीक है ना these are called deficiency. और इसलिए इस बिमारी को non communicable disease को यह कमी के खरए होता है इसलिए हमलोग क्या बोलते हैं इसको deficiency diseases बोलते हैं ठीक है न इसलिक है ,some deficiency diseases are listed in table 2.2 यहां पर कह रहा है कि कुछ जो है आपके यहां पर देख सकते हैं जो है Table 2.2 में देख सकते हैं तो यहाँ पे पहला जो आपका डिजीज यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा आपको यहाँ पे देख सकते हैं Night Blindness यानि की रताओंधी टीक है न? Night Blindness यहाँ पे देख सकते हैं तो किस चीज की कमी के कररेच यह होता है और यहां पर कहरा है कि किससे में ौइटमिन हो गया गाजर आम डूद्ट बटर यह सब iso जाता है। ते क्या है यह अई चपीक्व nhiंद्ड भाग हमते हैं तो है नेक्स्ट यह आप到了 वाइटमिन B1 के कमी से यह वेरी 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 जो है वीमारी होती है ठीक है ना और यह कहां-कहां जो है वाइटमिन B1 पाया जाता है यहां पर देखर सकते हैं और भी बहुत सारे निनकोम्युकेबल डिजीज है आपके इस टेबल वजो क्या है इसकृवी इसकोट है गाई और यह किसका कमी से होता है तो सब्सक्राइब अगर आपके वॉटमीन सी सी आपको कर भी होने के सज्द में तो अनले हैं अनले और अमला आपका ओरेंज भी हो अनले में रिकेट इन। यह हड्यों की बिमारी है हो जाती है यहां पर देख सकते हैं इसमें किसी कमी से होता है तो Uh यह में किसमें मिलता है तो मिल्क इंड प्रोड़ॉक्त में का वाइटमीन डी मिलता है प्र Congress व्लont व्लंक गंतर देखा होगा यह यहां यहां पर जाता है यहां कि आइयोडाईस साल्त में क्रैंबेरी एंड लिऊ पाएजाते है तो पुस्ति के अपम होगेड़ी कर्याइम प्राइशे क categorie Dog united इन मीच यानि कि इन सारी चीजों का अगर हम लोग सेवन करें तो यह सारी बीमारी उसे हम लोग क्या होच सकते हैं बस सकते हैं और यह अपके यूट्रियंट्स है जिनकी कमी के वज़े से ये सारी विमारिया होती हैं ठीक है ना यूट्रियंट्रियंट्रियंट्रियंट्रियंट्रियंट्रियंट्रियंट्रियंट्रियंट्रियंट्रियंट्रियंट्रियंट्रियंट्रियंट्रियंट्रियंट्रियंट्रियंट्रियंट्रियंट्रियंट्रियंट्रियंट्रियंट्रियंट्रियंट्रियंट्रियंट्रियंट झाल